गर्भवस्ता के दौरान डॉक्टर्स लेकर घर के सभी लोग गर्भवती को अपने सेहत का ख्याल रखने की सलाह देते हैं इस वक्त गर्भवती के सेहत का सीधा संबंद गर्भ में पल रहे शिशों के साथ होता है यही कारण है कि प्रेग्नेंसी के दौरान हेल्दी फूड लेने की बात कही जाती है वहीं कई लोगों का ये सवाल होता है कि आखर प्रेग्नेंसी के दौरान केला खाना चाहिए या नहीं नमस्कार मैं हूं सुक्रदी, रोई, चैटर जी और बोल्स का इमें आप सभी का स्वागित हैं केले के गुणों की बात करें तो इसमें फॉलिक एसिड भरपूर होता है फॉलिक एसिड गर्भावस्था के दौरान गर्भ में पल रहे बच्चे की ग्रोथ में एहम भूमी का निभाता है इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान केले का सेवन जरूर और सही मात्रा में करें केले में विटामिन B और विटामिन B6 भी पाय जाता है जो इस दौरान महलाओं को उल्टी की परशानी से छुटकारा दिलाने में मदद करता है इसे खाने से गर्भवती को किसी भी तरह की कमजोरी नहीं होती वहीं प्रेगनेंसी में केला और केले को दूद के साथ खाने से आयरन की कमी भी पूरी होती है प्रेगनेंसी में अक्सर महलाओं को हीमोगलोबिन की कमी हो जाती है गर्भ में पल रहे शिशु के लगातार हो रहे विकास के कारण महिला के शरीर में आयरन की जरुरत बढ़ती है केला दूद खाने से महिलाओं की ये कमी भी दूर हो जाती है वहीं प्रेग्नेंसी में केला पाचन शक्ती को भी ठीक रखता है इस दौरान महिला को कब्ज की परशानी होती है जिसको दूर करने और पाचन क्रिया को दूरस्त करने में केला एहम भूमिका निभाता है केले में फाइबर होता है जो पेड की परशानी से निजात दिलाता है वही फॉलिक एसिड, आयरन और विटामिन B6 के कारण ये गर्ब में पल रहे शिशो के विकास में भी एहम भूमिका निभाता है ये शिशो के दिमाग को विकसत करने में मदद करता है गर्बवती को रोजाना केले को अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए वही प्रेगनेंसी के दोरान केले के कई फायदे होते हैं लेकिन इसे खाने से पहले गर्बवती महिला को कुछ खास बातों का ध्यान रखना जरूरी है वही प्रेगनेंसी के दोरान वजन बढ़ने से पैरों में दर्द और एठन की दिक्कत होती है केले में पोटेशियम की मातरा के कारण प्रेगनेंट महिलाओं को इस परिशानी से भी छुटकारा मिलता है साथ ही केला गर्ववती के इम्यून सिस्टम को मजबूत भी रखता है लेकिन कुछ बातों का ध्यान आपको गर्ववस्था के दौरान केला खाते वक्त रखना चाहिए जैसे की केला ताजा होना चाहिए केमिकल में पके वे केले बिल्कुल ना खाएं बहुत जादा पके अगले वे केले खाने से बचें इसके साथ ही जिन मेलां को केले से किसी भी तरह की अलर्जी है उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए अगर शुगर की परिशानी है तो इस दोरान भी केले का सेवन डॉक्टर के सला के बाद ही करें जादा कफ या सर्दी जुखाम की दिक्कत होती है तो केला खाने से बचें फिलाल अस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें